Eijaz और जैस्मिन की लड़ाई पर अब अली गोनी का रिएक्शन आया है। एजाज भाई, आपसे ये उम्मीद नहीं थी। और अली गोनी ने उस दिन का क्लिप जो है वो शेयर किया है जिसमें जैस्मिन ये बोलती हुई नजर आ रही है कि दिखाया ना, अंदर से बहुत दुखी हो, दिखाया ना दुख आपने पूरे शो में। और उसके बाद उन्होंने बोला एजाज ने, क्या मतलब है तेरा, क्या मतलब है तेरा। और अली ने ये क्लिप शेयर की है और कहा है कि अब आप बताइए उसने कब उस डार्क सीक्रेट की बात की। दरअसल जैस्मिन जो बोलती हुई नजर आ रही है वो ये बोल रही है कि आपने दिखाया ना अपना दुख पूरे शो में। तो अली लिखते हैं all you over smart people. अब ये सारी चीज़ आपके ऊपर है स्मार्ट पीपल, जो बोल रहे हैं कि सबने वहां बैठे हाँ बोला, जब एजाज ने पूछा तो सबने हाँ बोला कि हाँ जैस्मिन ने ऐसा बोला था। तो ये देखो और बताओ जैस्मिन ने डार्क सीक्रेट बोला या पूरे शो में दुख दिखाया, दुख ये बोला। तो जैस्मिन इस क्लिप में ये बोलती हुई नजर आ रही है कि आपने पूरे शो में दुख दिखाया और पहले अच्छे से देखो या करो कमेंट करने से पहले, धन्यवाद। तो उन्होंने कहा है कि आप जो भी कमेंट करो उससे पहले ये देख लेना। इसके अलावा उन्होंने लिखा है we can see clearly कि एजाज ने ओवर रिएक्ट किया है, सो प्लीज़ पहले अच्छे से पढ़ाई करके आओ फिर एग्जाम में बैठना। तो उन्होंने कहा है कि जैस्मिन ने दुख की बात की कि आपके अंदर दुख है, उसके बाद उन्होंने बोला कि पूरे शो में आपने दुख दिखाया ही है ना। तो एजाज ने उस बात को कनेक्ट कर लिया डार्क सीक्रेट से। तो उनका ये कहना है कि जो वहाँ मौजूद लोग थे कंटेस्टेंट, वो आज हाँ कह रहे थे, तो अब आप सोचो ये क्लिप देख के कि क्या सही है क्या गलत है। तो उन्होंने कुछ सेकंड का वो क्लिप जो है शेयर किया है अपने ट्विटर पर और साथ में उन्होंने ये भी लिखा है कि मुझे वाकई में ऐसी उम्मीद नहीं थी, एजाज भाई बहुत ओवर एक्टिंग कर ली, बट बाहर आके ज़रूर देखना, Jasmine never mention your dark secret in that argument, I am very disappointed with your behaviour. मैं आपके बिहेवियर से बहुत डिसअपॉइंट हूँ। आपको याद होगा एजाज ने बोला कि अली बोल के गया था तुम्हारा ध्यान रखो, इसलिए मैं रख रहा था, और एक बात मुझे समझ में आ गई कि अली ने कहा जैस्मिन, इसीलिए तुमने मुझसे माफ़ी मांगी थी। तो अली जो है भले ही बाहर हो लेकिन उन्हें लगातार जो है चिंता है। और आज राहुल ने भी उनको बोला कि वो मेरे दोस्त है, एक लौते दोस्त थे जो घर के अंदर बने, लेकिन आज जैस्मिन और एजाज के बीच में जो हुआ है उस पर अब अली का बयान आया है और उनका ये कहना है कि वो क्लिप देखिए। हालांकि अगर आप वो क्लिप देखेंगे और दरअसल एजाज ने दुख की बात जो है वो डार्क सीक्रेट में की कि उनके साथ क्या हुआ, पूरे शो में आपने दुख दिखाया, तो वो जो है अगर आप पूरा सीक्वेंस देखें, वो छोड़ के कंटिन्यूटी में देखें तो कॉन्टेक्स्ट जो है चीज़ों के समझ में आएंगे। लेकिन जैस्मिन जो है वो यहाँ क्लियरली किसी दुख की बात कर रही है। अब वहाँ एजाज को ये लगा कि उनके डार्क सीक्रेट के दुख की बात कर रही है, वहीं कंटेस्टेंट को भी यही लगा कि वो जो है उसी डार्क सीक्रेट की दुख की बात कर रही है। तो जाहिर सी बात है कि वहां पर हर शख्स को अगर ऐसा लगा है तो उसके पीछे कोई रीज़न होगा, लेकिन अगर नहीं लगा है और उसके बावजूद जो है झूठ बोल रहे हैं तो क्या वो सब जैस्मिन से इनसिक्योर है? तो ये क्लिप अब आप भी देखिए और आप तय कीजिए कि क्या वाकई में जैस्मिन सही थी या गलत थी।